मुख्य समाचार जगदलपूर विधान सभा सीड सस्पेंस खत्म जतीन जायस्वाल होंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी औल इंडिया कॉंग्रेस कमिटी ने देर शामजारी की प्रत्याशियों की नहीं सुची बस्तर का दोरा करेंगे केंदरी ये ग्रिह मंत्री अमीत शाह चुनावी सभा को करेंगे संबोधित लाल बाग में तैयारिया हुई पुर्ण बोधगार चौक में लाखों का सागावन का चिरान क्या गया सब्त ड्राइबर हुआ फरार नौरात्री के चौथे दिवस पर हुई मा कुष्मांडा की पुजार्चना और लाखों का गांजा परिवहन करते हुई आरवपियों के अलावा चोरी करते हुई पकड़ी गई महिलाएं बस्तर की बात में आपका स्वागत है मैं हो गया अत्री आचारे आए बढ़ते हैं खबरों की ओर जग्दलपूर की हाई प्रोफाइल सीट पर अबरहस्य का परदा हट चुका है जग्दलपूर के पुरो महापौर जतिन जैस्वाल के खाते में ये टिकेट आ गई है हम आपको बता दें कि जग्दलपूर की सीट पर सब की नजर अटकी हुई थी नाम घोशना में लेट लतिफी के कारण भी सीट का करशन बढ़ता ही जा रहा था जिसके वजह से ये सीट हाई प्रोफाइल सावित हो गई थी इसमें कॉंग्रेस के चार दिगज पुर्विधायक डिक्चन जैन, पुर्वजिला ध्यक्ष राजिव शर्मा और पुर्व महापौर जतिन जैस्वाल और कॉंग्रेस के महासचिव मलकित सिंग गैदू ने भी दावेदारी पेश की थी प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी और AICC की बैठकें लगातार चल रही थी, विचार मन्थन हो रहे थे और अंतता ये सीट जतिन जैस्वाल के खाते में चलाया टिकेट मिलने के बाद उनके समर्थकों में काफी उत्साह देखा गया, खुशी देखी गई टिकेट मिलने की घोशना के ततकाल बाद ही कॉंग्रेसियों और जतिन समर्थकों ने जश्न मनाना शुरू कर दिया उनका मुख्य मुकाबला भाजपा की पूर महपौर किरन देव से होगा अब देखना ये है कि कॉंटे की इस टक्कर में जनता आखिर किसे अपनाती है देखे आज कॉंग्रेस पार्टे रहे हैं लेकल को विदान सभा के लिए हमारे जाटे भाई यतिन जैसमर्णी को पार्टी का प्रतियासिर बनाया है हाई कमान के पेशन रेड़ने का हम सभी स्भागत करते हैं और पात साल कारकरताओं के आति पात से मैं विदायक के रूपे रूपे कारकरता जनता का प्यार इसने जो मिड़ा इसके लिए धिन से धन्यवाद और जतिन हमारा भाई है जुनाव कांग्रिस पार्टी लड़ रही है इतना काम इन पात सालों में हमने बनाया समय कांग्रिस के अध्यार शुचिर बहुत के बज़े हैं इनके नहत्रितों में हम सभी कारकरता कांग्रिस पार्टी को पिछला चुनाव जो हमने 27440 वोट से जीता था पार्टी चलता पार्टी को इस चुनाव के 4011 वोट को जीता है आज पुटे कश्वकाश्वी वराई में के कॉंग्रेस के बहुता जुचा है हर एलेक्शन हर चुनाव जाहे बेरे मुहंबर का चुनावों जाहे रेकुबिया का अधान सभा का चुनाव आप लोग के बिना अधुचा कि बिना आपके यह चुनाव अभरों कभी नहीं कर सकते हैं कि मेरा अनुवाव एक चुनाव और रेकुबिया का चुनाव जो मैं बहुत दज्दीक शदेगा कि बिश्वक से आज अगर मैं इस चेका पहुंचाओं तो तो काई नगे रेकुबिया का बस्रपोर नागी भारतिये जनता पार्टी ने बस्तर में प्रथम चरण में होने वाले चुनाव के लिए तयारी शुरू कर दी है 19 अक्टबर गुर्वार को केंदरिय ग्रिह मंतरी अमित शाह जगदलपूर दोरे पर होंगे वहीं भारतिये जनता पार्टी प्रत्याशियों की नामांकन रैली में भी वे शामिल होंगे 36 गड के बस्तर संभाग के 12 विधान सभा सीटों में प्रथम चरण में होने वाले चुनाव के लिए भारतिये जनता पार्टी, कॉंग्रेस और सभी राजनेतिक दलों ने अपनी अपनी तयारियां शुरू कर दी है संभा के पूरे 12 विधान सभा सीटों में बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों के नाम घोशित कर दिया है बीजेपी के सभी प्रत्याशी अपने अपने विधान सभा क्षेतर में चुनाव प्रचार में जुट गये है वहीं 19 अक्टुबर को जगदरपूर, चित्रकूर्ट और बस्तर विधान सभा के भारतिय जन्ता पार्टी प्रत्याशी नामांकन दाखेल करेंगे इस दिन खुद देश के ग्रिह मंत्री अमित शाह भी बस्तर में मौजूद रहेंगे वहीं वे रामांकर रहली के साथ लालबाग मैदान में भी चुनावी सभा को संभोधित करेंगे ग्रिह मंत्री के बस्तर प्रवास को देखते हुए भारतिय जन्ता पार्टी ने अपने सारी तैयारियां पूरी कर ली है शेहर के लालबाग मैदान में चुनवी सभा का आयोजन क्या जाएगा जहां वे आम सभा को सम्भोधित करेंगे वहीं 19 अक्टुबर गुर्वार को दोपहर एक बजे के करीब भारतिय जनता पार्टी विधान सभा कोंडा गाउं के अधिकरित प्रत्याशी सुश्री लता उसेंडी और केशकाल विधान सभा के अधिकरित प्रत्याशी नील कंठ टेकाम के नामांकन रैली और आम सभा के आय इस बारे में उन्होंने अपनी पूरी जानकरी दे से आगे उनको भी दन्यवाद देता हूं और हमारे से सनतर को दन्यवाद देता हूं कि मेरे तीवारा मुझे कंडिडेट बनाये हैं बस्तर विदान सभा के लिए और मैं चाहूंगा कि जो हमेरे विश्वास से उन लोगों क्या है उस मैं करेव तंदर के प्रयास करेंगा आप है देखा देखा तो बहुत कूछ है बहुत कुछ करना है में बtarjorजिला में हम पचास वीजबी को इस्तानी बढार है कर पा रहे हैं के मुद्दे हैसे तो आने वाला समय में अजिसको कोट तो ऊट में हम लोग आयर वीज़गार के लिए करेंगे 20 कुंटल लान खरिद रहे हम लोग अना इसी तरह सब के लिए हम लोग करेंगे हम लोग आने माला समय में सबका बलाई होगा सबका उद्योग लगेगा सब लगेगा थन्यवाद बोधगार चौक सरगीपाल रोड पर मंगलवार की दोपहर चुनाव ड्यूटी पर लगे एसस्टी अमले में शामिल वनिभा के करमचारी दामोदर सेथिया ने एक 207 वाहन को शक्याधार पर रुका वाहन रुकते ही वाहन चालग वाहन छोड़कर फरार हो गया पीकप की जा किमत खरीब 50,000 और वाहन के कीमत 5 लाग बताई जा रही है इस प्रक्रण में वनिभाग आगे की कारवई कर रहा है यह तो से जादा तेज है और समय समय पर रातरी कर दिश्टी और दिन भार अपने दस्ती में करते हैं और जितने मुख्विर हम लोग दर लगाए गया है उन्हों बहुत काम कर रहे हैं और उसे जब भी हम सुचना मीर्ति हमार इस्टाफ करता से चाहे रात हो चाहे दिन इस पुलतंगुप्टा साफ का अच्छा मार्दस्रम रहता है इसमें काफी इस्टिक्ष हैं उनका भरकूर सहोग रहता है कि स्टैप्स अवे चोरियां वे दिकासी में कड़ी कारवे की जाए आज का जो घटना था वो किस तरीके गता डीफो साहब के मार्दस्रम हम लोग पूरे शक्ति की आराधना का पर्व है नवरात्री शक्ति के बिना शिव भी शव के समान है इस शक्ति से ही समुचा ब्रह्मांड संचलित होता है शक्ति की आराधना के ये नौ दिन बहुत महत्पोन होते हैं ये संपोन विश्व शक्ति में है इन दिनों शहर भर में शारदी नवरात्र की धूम है श्रद्धा भक्ति के साथ मातारानी के उपासक देवी मा की आराधना कर रहे हैं जगा जगा चौक चौराहों में भव्य पंडालों में विराजित मादुर्गा की विशेश पूजा अर्चना की जा रही है गंगा मुंडा इस्थित भैरमगुडी दुर्गा समिती द्वारा भी पिछले 25 वर्षों से दुर्गती नाशनी मादुर्गा की प्रतिमा स्थापित की गई है पंचमी और अश्टमी की दिन यहां विशेश पूजा अर्चना होती है आज बुधवार को नवरातरी के चौथे दिन आदिशक्ती श्री दुर्गा का चतूर्थ रूप कुष्मांडा की पूजा अर्चना की गई कुष्मांडा की उपासना से भक्तों के सभी रोग शोक कर नश्ठ हो जाते हैं इसकी भक्ती से आयू, यश, बल और आरोग्य की वृत्धी होती है गंगमुंडा भैरमगुडी दुर्गा समीति के अध्यक्ष शुरेंद्र श्रिवास्तों ने हमें बताया मेरा नाम सुरेंद्र शुर्वास्तो है, मां यहींеци का गंगंगानगरवाट फिर्वीश्ती हूँ यहां पर हमारे हाँ हर साल 25 होवर से मताजी का श्配ष पना किया जा जारहा है अब बुदा जा रहा था कि नगर निंगमसी की बंडाल को किनारे करिए, हमारा तो इन था को रोड लैट को किनारे करिए, यह सब थोड़ समस्थे आ रहा था, जिससे बाद में हम आई तू जाके बोला कि हम लों हर साल रखते हैं, जिससे की परेशानी नहीं हो, फिरुनों न शेहर में जगा जगा पंडाल सजाए गए हैं सोसजित पंडालों में विराजमान मादुर्गा की पुजा अर्चना पूरे विधी विधान के साथ देवी भक्तों द्वारा की जा रही है गीदमना का इस्थित जै भारत माता दुर्गा उत्सो समिती द्वारा भी पिछले 22 वर्षों से पंडाल सथापित कर माताराने की पूजा अर्चना की जा रही है समिति द्वारा गर्बे के आयोजन के साथ भंडारे का भी आयोजन किया जाता है साथ ही पैदल यातरों की भी सेवा की जाती है जिसमें पूरे वाडवाशियों के सहयोग होने की बात कही गई पुराना की दमना का जया भारत माता चमा और समिति का नाम भी जया भारत माता दुर्गाउस्व समिति है विगत बाइस वर्षों से हम पूर्जा आयशना माता जी के करने हैं और हमारे जो साथी हैं हमारे साथ में जो हैं उनके सयोग और मुहले के सयोग से और कोछ नामी कमिशनर श्याम धावडे और आईजी सुन्दर राजपी ने ओडिसा राजय से लगे सीमा चेक पोष्ट का ओचक निरिक्षन किया बुध्वार को कमिशनर और आईजी ने 36 गड की सीमा वर्ति गाउं भेजा पदर आल पदर तारपूर बोरगाउं की चेक पोष्ट में तैनाद स्थेतिक दल और पुलिस दल का जायसा लिया उन्होंने तैनाद दलों को सभी व्यक्तियों वाहनों और वस्तों की जांच कर और पंजी में उनका पूरा विवरण दर्ज करने के निर्देश दिये साथ ही कर्मचारियों को सजगता के साथ कारे करने पर भी जोर दिया दोनों अधिकारियोंने चेक पोष्ट में 24 घंटे निगरानी में लगे CCTV की स्थिति का भी अवलोकन किया इस दोरान उन्होंने ग्रामेणों से चर्चा कर प्रशासनिक और सुरक्षा व्यवस्था के संबद में भी जान करी ली कमिशनर और आईजी विधान सभा निर्वाचन के लिए आदर्श आचार सहिता लगू होने के बाद सुरक्षा व्यवस्था का जायजाले ने निकले हुए थे ग्यातों के संबद के सभी जिलों में विधान सभा निर्वाचन दवरान चेक पोश्थ इस्थापित कर आने जाने वाले वाहनों की सघंजान जांच की जा रही है निस्पक्ष निर्वाचन के लिए शासन प्रशासन द्वारा सतत प्रयास किया जा रहा है गांजा का परिभान करने के लिए बस का इंतजार कर रहे आरूपियों के कबजे से 45 किलो से ज्यादा गांजा और तीन नग मोबाइल बरामत किया गया है जिसके कीमत 4,57,100 रूपए आंके गई है इस मामले के कारवे नगरनार थाना के अंतरगत की गई है आरूपियों में मुकेश गुपता पपो प्रसाद गुपता दोनों आरूपि ग्राम केरी मिटी जिला कोरापुट ओडिसा के निवासी है साथ ही तीसरा आरूपि रोहित कुमार जिला पला मुझार खंड का रहने वाला है आरूपियों को गिरफतार कर अपराद कायम कर विवेचना मिलिया गया है वहीं तराई परा धरमपुराक शेतर में भी अवैद रूप से गांजा तसकरी करते हुए एक आरूपि को पकड़ा गया है यह मामला सिटी कोतवाली जग्दलपूर शेतर का है आरूपि के पास से 10 किलोग्राम अवैद गांजा पुलिस ने बरामत किया जब्द किये गये गांजे के अनुमानित कीमत 50,000 रूपे बताया गया है आरूपि का नाम धनी राम बखेल है ग्राम कोड़का नार का ये निवासी बताया गया है और एक खबर पुलिस विभाग से ही है शहर में दो महिला चोर को बस्तर पुलिस ने गिरफतार किया है दोनों महिलाओं ने मिलकर धरंपुरा आसना के दुकानों से महिलाओं के बच्चों के कपड़े और राशन सामानों की चोरी की थी दोनों महिलाओं को 24 घंटे के अंदर पुलिस ने पकड़ लिया है मामला सिटी कोतवारी एक शेत्र का है दोनों महिलाओं के पास सभी चोरी के सामान और एक्टिव आइस कुटी पुलिस ने बरामत कर लिया है चलते चलते एक नजर आज की हेडलाइन्स पर मुख्य समाचार जग्दलपूर विधान सभा सीड सस्पेंस खत्म जतीन जैस्वाल होंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी ओल इंडिया कॉंग्रेस कमिटी ने देर शामजारी की प्रत्याशियों की नई सुची बस्तर का दोरा करेंगे केंद्रिय ग्रिह मंत्रिय अमीद शाह चुनावी सभा को करेंगे संबोधित लाल बाग में तैयारिया हुई पुर्ण बोधगार चौक में लाखों का सागावन का चिरान क्या गया सब्त ड्राइवर हुआ फरार नवरात्री के चौथे दिवस पर हुई मा कुष्मांडा की पुजार्चना सो सजजित पंडालों में विराजबान मातारानी की हो रही विधी विधान पुजा उपासना और लाखों का गांजा परिवहन करते हुए आरवपियों के अलावा चोरी करते हुए पकड़ी गई महिलाएं आज के समाचारों में बस इतना ही कल हम फिर हाजिर हुँगे इसे समय से वक्त तबते के लिए हमें दीजे इजासत नमस्कार झाल